हाई दोस्तों, Infinix ने अपना एक नया स्मार्टफोन भारत में लांच किया है, जिसका नाम है Infinix Smart 6 इसे जो है 8,000 उपई से भी कम किलमत में लांच किया है, और इसमें 5000 मिलियमपर स्पेसिफिकेशन की बात करें तो 6.8 तुइंज का HD प्लस LCD डिस्प्ले मिलता है, जो कि इसमें 500 नीट्स की पीक ब्राइटनेश मिलती है प्रोसेसर जो है Mediatek का Helio A22 प्रोसेसर है और Power VR GPU दिया गया है 2GB RAM और 64GB का Internal Storage मिलता है, जो कि MicroSD Card के जो अराब बढ़ाए जा सकता है इसमें जो है Extended RAM फिचर भी मिलता है, Dual Rear Camera Setup मिलता है, जिसमें 8 Megapixel का Primary Shooter मिलता है और एक Depth Sensor दिया गया है, वीडियो कॉल और Selfie के लिए इसमें 5 Megapixel का Friend Camera मिलता है 500,000 मिलेंपर के बैटरी मिलती है, दो 10 वैट के Fast Charging को सपोर्ट करती है Android 11 Go Edition पर काम करता है, और कमपनी का दावा है के प्राइस रेंज में और सबसे पतला फोन है इसमें जो है Antibacterial Bag दिया गया है, जो यानि के कस्टमर को फोन के बैक पर जो है Silver Iron Spread यानि के Antibacterial Material लगा हुआ है, जिससे जो है स्वास्ते को ध्यान में रख कर डिजैन किया गया है रही बात इसके कीमत की, तो इसमें 2 GB और 64 GB वेरियंट की कि में 7,499 रुपए रखी गई है और 6 मई से जो है इसे Flip Card पर ख़ल जा सकता है इसमें Black Ocean और Light Sea Green और Purple Color Option आपको मिलेगा तो अगर आपका जो है बजट इसे रेंज का होगा तो Infinix के तरब से आपके लिए बेतरीन आप्शन हो सकता है तो यह इसी तरह के नए परड़क की जान करें चैनल को सब्सक्रेब करें और लाइक्शर ज़रू करें